Welcome दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel tech JCC पे। आज हम आपके लिए लेके आए हैं C LANGUAGE में एक और प्रोग्राम। ये प्रोग्राम है NESTED WHILE का। NESTED WHILE का क्या मतलब क्या होता है, जब एक WHILE LOOP के अंदर एक और WHILE LOOP होगी हम उसको क्या बोलेंगे, NESTED WHILE LOOP। चलो हम प्रोग्राम को स्टार्ट करते हैं। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर प्रेस करें ताकि जो आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। ठीक है, चलो प्रोग्राम को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने क्या ले लिया, hash include studio dot H. Studio dot H का मतलब क्या होता है, standard input output header files. Conio का मतलब क्या होता है, console input output header files. Void हमारा क्या होता है, वॉइड हमारा रिटर्न टाइप होता है। मेन हमारा क्या होता है, एंट्री पॉइंट है। बॉडी स्टार्ट होगी, हमने सबसे पहले ए वेरिएबल ले लिया। ए में कितनी वैल्यू स्टोर कर दी हमने, ए में हमने वन वैल्यू स्टोर कर दी। ये हमारे ए ने ए में वन वैल्यू स्टोर कर दी। बी में हमने कितनी वैल्यू स्टोर कर दी, वन वैल्यू। ए वेरिएबल में वन स्टोर कर दी, बी में वन स्टोर कर दी। ठीक है, उसके बाद क्या चला, क्लियर स्क्रीन। क्लियर स्क्रीन ने क्या किया, हमारी कंसोल को क्लियर कर दिया। ए में कितनी वैल्यू अभी, ए में वन वैल्यू है, वन वैल्यू लेस देन होता है थ्री से लेस देन होता है, कंडीशन ट्रू हो गई हमारी, कंट्रोल बॉडी में आ गया वाइल के लूप में। बी में क्या आप कितनी वैल्यू स्टोर कर दी, बी वन वैल्यू। ठीक है, बी में पहले भी वन थी, हमने फिर से वन वैल्यू स्टोर कर दी इसमें। बी में कितनी वैल्यू अभी, वन, वन जो होता है लेस देन होता है थ्री से लेस देन होता है, कंट्रोल हमारा बॉडी में आ गया क्योंकि कंडीशन ट्रू हो गई, वन जो लेस देन होता है थ्री से कंडीशन ट्रू, कंट्रोल बॉडी में आ गया। बी में कितनी वैल्यू है, वन, वन आपकी स्क्रीन पे जे हमारा प्रिंट हो जाएगा, जे हमारी आउटपुट आ रही है। उसके बाद बी प्लस प्लस हो गया, बी में अब कितनी वैल्यू है, वन वैल्यू, इसको क्रॉस कर दिया। अब इसमें वैल्यू टू वैल्यू स्टोर हो गई। टू में कितनी, बी में कितनी वैल्यू हो गई, वन वैल्यू जो सी बी से बाहर निकल गई और टू वैल्यू बी में स्टोर हो गई। टू में अब कितनी, बी में कितनी वैल्यू है, टू वैल्यू है, कंट्रोल वापस हमारा बॉडी में गया। टू छोटा होता है लेस देन से, यस छोटा होता है, फिर नीचे टू छोटा होता है लेस देन, लेस देन होता है थ्री से, जो छोटा होता है तीन से दो, यस छोटा होता है दो, जो छोटा होता है तीन से, अपना कंट्रोल बॉडी में आ गया। बी में अभी कितनी वैल्यू है, टू हमारी स्क्रीन पे प्रिंट हो गया। उसके बाद बी प्लस प्लस हो गया, बी में अभी कितनी वैल्यू है, बी में अभी है टू वैल्यू, बी में अभी कितनी वैल्यू स्टोर हो गई हमारी, थ्री वैल्यू स्टोर हो गई। ठीक है, दो वैल्यूज वेरिएबल से बाहर निकल गई, थ्री वैल्यू वेरिएबल सेव हो गया। फिर कंट्रोल हमारा वापस लूप पे गया, तीन छोटा होता तीन से छोटा तो नहीं होता पर इक्वल टू होता है, इक्वल अभी इक्वल टू भी हमारा ऑपरेटर लगा हुआ है, तीन बराबर होता है इक्वल टू होता है थ्री पे, कंडीशन हमारी ट्रू है, कंट्रोल हमारा बॉडी में आ गया। बी में अभी कितनी वैल्यू है, थ्री वैल्यू, थ्री आपकी स्क्रीन पे प्रिंट हो गया। अब बी प्लस प्लस हो गया, बी में अभी कितनी वैल्यू है, थ्री वैल्यू थी और इसमें कितनी वैल्यू स्टोर हो गई, फोर वैल्यू स्टोर हो गई। फिर कंट्रोल ऊपर गया कि जो फोर जो होता है लेस देन होता है थ्री से, फोर ना तो लेस देन होता है ना ही इक्वल टू होता है, जिस करके ये कंडीशन फॉल्स हो गई, कंट्रोल हमारा बाहर आ गया। बाहर आके क्या किया इसने, ए को प्लस प्लस किया, ए में कितनी वैल्यू है वन, अब ए में कितनी स्टोर कर दी इन्हें, टू वैल्यू स्टोर कर दी। उसके बाद क्या है, कंट्रोल हमारा न्यू लाइन पे आ गया, कंट्रोल हमारा जहाँ पे आ गया। ठीक है, फिर कंट्रोल वापस इस बॉडी पे गया, WHILE LOOP पे गया टेस्ट करने के लिए, दो दो को टेस्ट किया, दो छोटे होते तीन से छोटे होते हैं, ठीक है। बी को फिर से उसने वन कर दिया, ठीक है, क्या किया, बी को वन कर दिया उसने। वन जो छोटा होता है तीन से, वन जो लेस देन होता है थ्री से छोटा होता है, कंडीशन हमारी ट्रू हो गई, कंट्रोल हमारा बॉडी में आ गया। बी में अब कितनी वैल्यू प्रिंट करेगा, बी में वन वैल्यू, वन वैल्यू को इसने प्रिंट कर दिया, ठीक है। बी प्लस प्लस हो गया, बी में अब कितनी वैल्यू है, टू वैल्यू हो गई, पहले वन थी अब टू हो गई। टू को चेक किया, टू छोटा होता है थ्री से, टू लेस देन होता है थ्री से, यस कंडीशन ट्रू, कंट्रोल फिर हमारा बॉडी में आ गया। बी में अब कितनी वैल्यू है, बी में टू वैल्यू, टू वैल्यू आपकी स्क्रीन पे प्रिंट हो जाएगा। अब बी प्लस प्लस हो गया, बी में अब कितनी वैल्यू हो गई, थ्री वैल्यू हो गई, ठीक है। थ्री जो होता है लेस देन होता है थ्री से, लेस देन तो नहीं होता पर इक्वल टू होता है, कंडीशन अभी भी हमारी ट्रू है, कंट्रोल हमारा बॉडी में आ गया। बी में अब कितनी वैल्यू है, बी में अब थ्री थ्री आपकी स्क्रीन पे प्रिंट हो जाएगा। बी प्लस प्लस हो गया, बी में अब कितनी वैल्यू हो गई, फोर वैल्यू हो गई, बी में फोर वैल्यू हो गई, फोर चाहे फोर लेस देन होता है थ्री से, नो, फोर तो ग्रेटर देन होता है थ्री से, कंडीशन हमारी फॉल्स, कंट्रोल हमारा बाहर आ गया। ए प्लस प्लस कर दिया, ए में कितनी वैल्यू अभी आ गई, ए में थ्री वैल्यू आ गई और कंट्रोल हमारा न्यू लाइन पे आ गया, जहाँ पे हमारा कंट्रोल आ गया। फिर कंट्रोल वापस गया, वन छोटा होता है थ्री से छोटा होता है, वी को वन कर दिया इसने, वी को कितना कर दिया, वन कर दिया। वन छोटा होता है थ्री से छोटा होता है, नीचे आ गया, उसने बी को प्रिंट कर दिया, बी को सब जहाँ पे उसने वन किया था जहाँ पे, तो जे बी पे बी को जहाँ से वन करके वन को टेस्ट किया, वन छोटा होता थ्री से छोटा होता और बी को प्रिंट कर दिया, जहाँ पे उसने बी को प्रिंट कर दिया, ठीक है। बी प्लस प्लस हो गया, बी में कितनी वैल्यू आ गई, टू वैल्यू आ गई, ठीक है। टू प्लस टू वैल्यू आ गई, ऊपर टू छोटे होते हैं थ्री से, कंट्रोल वापस कर, टू छोटे होते हैं थ्री से छोटे होते हैं, बी को प्रिंट कर दिया, बी में कितनी वैल्यू टू आपकी स्क्रीन पे प्रिंट हो गया ये वाला। बी प्लस प्लस हो गया, बी में कितनी वैल्यू आ गई, थ्री वैल्यू आ गई। थ्री जो होते हैं वो लेस देन होते हैं थ्री से, लेस देन तो नहीं होते पर इक्वल टू होते हैं। अभी भी कंडीशन ट्रू है, कंट्रोल फिर हमारा बॉडी में आ गया और इसके इसने बी को प्रिंट कर दिया। बी में अभी कितनी वैल्यू थ्री आपकी स्क्रीन पे प्रिंट हो गया, थ्री था प्रिंट हो गया थ्री। उसके बाद बी प्लस प्लस हो गया, अभी बी में कितनी वैल्यू आ गई, फोर वैल्यू आ गई, फोर वैल्यू आ गई। और फोर को चेक किया, फोर लेस देन होते हैं थ्री से, नो, कंडीशन फॉल्स, फोर तो ग्रेटर देन होते हैं थ्री से, इस करके कंडीशन फॉल्स है, कंट्रोल हमारा बाहर आ गया। उसने ए प्लस प्लस किया, ए में कितनी वैल्यू हो गई, ए प्लस प्लस में थ्री थी, अब इसको करके इसने कितनी वैल्यू आ गई, फोर वैल्यू आ गई। न्यू लाइन पे हमारा कंट्रोल आ गया, फिर ऊपर गया, फोर जो होते हैं लेस देन होते हैं थ्री से, नो, ये फोर तो ग्रेटर देन होते हैं थ्री से, कंडीशन फॉल्स, कंट्रोल हमारा बाहर गैच पे आ गया और प्रोग्राम खत्म हो गया। ये तो थी हमारी आउटपुट। NESTED WHILE का मतलब क्या होता है, वाइल के अंदर एक और वाइल, इसको क्या बोलते हैं, NESTED WHILE। इस प्रोग्राम में आपको कोई भी दिक्कत हो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताना। Thanks for watching.